तो हेलो भाई लोग, आपका स्वागत है एक और नए Video पर। पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि जो स्नेक चार्म ट्राइब की डेप्यूटी हेड रहती है, जिनका नाम मे ये रहता है, पावरफुल एक्सप्लोजन कर देती है मू चेंग फेंग चेंग फेंग के बॉडी के सामने। ये बेसिकली एक पॉइजन एक्सप्लोजन होता है। अब आगे मैं एक चीज और क्लियर कर दूं, लोग पूछ रहे थे जियान को होली फ्लेम कब मिलेगा। तो यार जियान को होली फ्लेम शायद आपको पाँच से छह दिन के अंदर देखने को मिल जाएगा। फिलहाल मैं वो सस्पेंस रखता हूँ कि कौन से लेवल का होली फ्लेम मिलेगा। एक चीज और याद रखना आप लोग, जियान के बगल में जो यिंगिंग है वो भी शायद एक होली फ्लेम ही है, उसके बॉडी में एक एटलीस्ट एक होली फ्लेम है। इसका जो भाई भी है वो भी एक होली फ्लेम है, यांची। खैर ये सब बात छोड़ दे, हम शुरू करते हैं। एक्सप्लोजन हुआ था मू चेंगफेंग के बॉडी से तीन मीटर की लगभग दूरी पर था। एक्सप्लोजन के बाद से मतलब पूरे तरह हर जगह मतलब ग्रीन लिक्विड्स देखे जा सकते थे। ये काफी तेजी से बढ़ रहे थे चैन फेंग की तरफ। ये अपने विंड एट्रीब्यूट के कारण अपनी स्पीड बढ़ा करके इन पॉइजन्स को डॉज करने की फिलहाल कोशिश कर रहा था। इसका जो विंड एट्रीब्यूट रहता है फिर भी पॉइजन के कारण अच्छा खासा कोरोड हो गया रहता है। इसकी स्पीड इतनी ज्यादा नहीं होती तो आराम से अच्छा खासा घायल हो सकता था। इधर सीन शिफ्ट होता है, यही जो चार्मिंग स्नेक ट्राइब रहती है, इनके डेप्थ में एक एंशिएंट हाउस दिखाया जाता है। यहाँ पर मतलब एक ओल्ड मैन और वुमेन बैठे रहते हैं, वही स्नेक पीपल्स ही रहते हैं। को पता चल जाता है कि इनकी जो ब्यूटी हेड है यानी मे ये इनको सिग्नल भेज रही है। ओल्ड मैन के बगल में जो एक फीमेल ओल्ड मैन बैठी रहती है, कहती है अच्छा तो एट स्टार डाउडी के लोग ह्यूमन पीपल हमारे चार्मिंग स्नेक ट्राइब में ब्रेक थ्रू करना चाहते हैं। इस दौरान ये हंसती है, फिर भी ये कहती है हम बूढ़े हो रहे हैं। इस दौरान ये बात कर रहे होते हैं, वह सौ से हजार साल के बीच में बिल्कुल भी ब्रेक थ्रू नहीं किए रहते हैं। कहते हैं ये लोग वो लड़की जो उस टेम्पल में एंटर की है, जो nine coloured heaven swallowing python है, अगर वो इवॉल्व नहीं की शायद हमारे क्लैन का भी नामो निशान ये लोग ह्यूमन फैमिली मिटा सकते हैं। इधर मुंह चैन फेंग और मैं ये लगातार फाइट कर रहे थे। मू चैन फेंग की बॉडी सिस्टम में एक ब्लू कलर की ऑरा निकलती है। ये कहता है अगर मेरे पास अच्छा खासा टाइम होता तो मैं तुम्हें हर्ट नहीं करता था। मैं ये भी इसको फील कर सकती है, इतना ज्यादा टेरिफाइंग पावर था। इस दौरान ये अपने होंठ काट रही होती है। अभी जो मू चैन फेंग टेक्निक यूज कर रहा था इसे the technique of the transforming wind यानी विंड जज कहते हैं। ये इसका ट्रम्प कार्ड में से एक था। के हाथ में एक अलग ही डेजलिंग लाइट देखी जा सकती थी। अचानक से गायब होता और एक ही क्षण में मे ये के सामने प्रकट हो जाता है। अपने इस अटैक से मतलब बेसिकली एक स्लैप कर देता है मे ये की तरफ। स्लैप मात्र से जो आसमान थे, स्पेस था, वो ट्रेम्बल करने लगता है। स्लैप वाली जो एनर्जी रहती है कम से कम हंड्रेड फीट रहती है हाइट में, काफी तेजी से मे ये की तरफ बढ़ रही थी। ये भी चौकन्नी थी, जानती थी मू चेनफेंग का स्पीड काफी फास्ट है, इसलिए ये भी कुछ तो प्लान करके आई थी। मे ये की भी एक अलग ही ऑरा निकलती है, इसके डीप ऑफ द सोल में से ऑरा निकल रही थी, ऐसा मू चेनफेंग भी फील कर सकता था। ये जो पावर था बेसिकली मे ये का इसके ब्लड लाइन से यानी स्नेक ब्लड लाइन से आ रहा था। ये अपनी आंखें खोलती है, ये आंखों में से दो एनर्जी मतलब पिंक कलर की निकलती है और काफी तेजी से वो जो हैंड प्रिंट आ रहा था उसकी तरफ बढ़ने लगता है। पावर था बेसिकली मे ये ने यूज किया था, ये एक प्रकार का सोल पावर था। चेनफेंग की मानो आंखें बाहर आ जाएंगी इस प्रकार के पावर को देख करके, ये क्या पावर है ऐसा ये सोचने लगता है। ये दोनों फोर्स एक दूसरे से टकरा जाते हैं। यहाँ पर एक स्ट्रेंज सीन अपीयर होता है। इसलिए दोनों जो अटैक रहते हैं एक दूसरे को आर पार करके मतलब निकल जाते हैं, मतलब ये एक दूसरे को डिस्ट्रॉय नहीं करते बल्कि आर पार निकल जाते हैं। तो मे ये की तरफ वो हैंड प्रिंट काफी तेजी से बढ़ने लगता है और वहीं जो पिंक एनर्जी रहती है वो मू चैनफेंग की तरफ बढ़ने लगती है। मू चैनफेंग अब इस अटैक को समझ जाता है, ये basically the pupil of charming snake technique था। इस समय बस मू चैनफेंग अपने को ही ब्लेम कर रहा होता है, इसने इस लेडी को क्यों इतना अंडर एस्टिमेट किया, को लगा नहीं था कि ये डेप्यूटी क्लैन हेड होगी चार्मिंग स्नेक ट्राइब की। मू चैनफेंग के समय तो डाउकी भी नहीं काम कर रही थी, ये किस प्रकार का पावर है, बस अपने डाउकी का तीस परसेंट पावर ही फिलहाल यूज कर पा रहा था। मू फेंग को लगता है अब तो कुछ गड़बड़ी होने वाला है इसके साथ। तभी इसके हाथों पर जेंटल हाथ आता है। ये जो बंदा जो भी प्रकट हुआ रहता है मू चैनफेंग के बगल में, वो ब्लैक और व्हाइट उसके बॉडी में से विंडिकेटिव ऑरा निकल रही होती है। ये बेसिकली डाउजियन लेवल का पावर था, ऐसा मेये को समझ में आता है। ये भी थोड़ा डर जाती है फिलहाल। का जो पिंक अटैक था इस डाउजियन लेवल के वॉरियर ने तुरंत ही डिसॉल्व कर दिया था। मू चेनफेंग को अटैक को ब्लॉक करने में इसने अच्छी खासी मतलब मेन एनर्जी यूज कर दी थी। इधर सीन शिफ्ट होता है और वही ओल्ड मैन और वुमेन काफी तेजी से बढ़ रहे होते हैं। इधर फिलहाल जो बंदा ने मू चेनफेंग को बताया था वो ड्रैगन लविंग लीजन का डेप्यूटी हेड था, ये मो फिलहाल डाउडी नाइन स्टार के फाइव पीक चेंज पर होता है, यानी कि ये हाफ डाउजियान लेवल पर होता है। चेनफेंग अब काम डाउन हो जाता है और इस लड़की से मैं ये से पूछता है, मुझे बस तुम आखिरी बार बता ही दो कि वो लोकेशन क्या है टेम्पल का। ये वो इस दौरान अपने पावरफुल ऑरा को रिलीज करता है, जिसके कारण की ये में खून की उल्टी करने लगती है। कुछ डिसीजन लेती है और तुरंत इसके बॉडी से एक मॉन्स्टर्स ऑरा निकलती है, जिसके बाद इसके बॉडी से काउंटलेस स्नेक शैडोज बाहर आने लगते हैं। हालांकि इल्यूजनरी स्नेक्स दिख रहे थे पर सबका पावर टेरिफाइंग था। वो इससे कहता है कि गिव अप कर दो और हमें टेम्पल का लोकेशन बता दो। ये तुरंत ही अपना power of life and death attack मतलब यूज करने लगता है। ऑरा से एक थंडर बोल्ट निकलती है जो काफी तेजी से मे ये की तरफ बढ़ने लगती है। ये क्या करती है, इसने जो अभी नेक्स्ट इल्यूजन्स प्रकट किए थे इस अटैक को इस थंडर बोल्ट की तरफ भेज देती है। दोनों अटैक टकराते हैं। जो थंडर बोल्ट अटैक रहता है, जो लाइफ एंड डेथ वाला फॉर्म रहता है, ऐसा लगता है मानो ये मछली हो और तुरंत इन शेडोज को पार करते हुए मे ये की तरफ बढ़ने लगता है। ये इस समय अपने स्नेक बॉडी में होती है। इस थंडर बोल्ट अटैक के कारण ये जमीन पर मानो उल्का पिंड के समान नीचे गिरने लगती है। वो इस दौरान अपने चार्मिंग स्नेक ट्राइब को चौकन्ना करती रहती है। एक मेडिसिनल कोर की टीम आ जाती है इसके बगल में, इसके ब्रेन में एंटर कर जाती है। ये इस समय फिलहाल एक गड्ढे में मतलब पड़ी होती है और ये लोग इसको हील करने की कोशिश कर रहे थे। और सरप्राइजिंगली मेडिकल कोर टीम थी येमो ने भेजी थी। ऐसा लग रहा था मानो ये मेये के ब्रेन में जाकर के उस टेम्पल का लोकेशन देखने की कोशिश कर रहे थे। कोई और एक मतलब ड्रैगन लविंग लीजन की एक वुमेन रहती है, ब्लैक ही कपड़ों में रहती है। तुरंत ही येमो से कहती है एल्डर मैंने पा लिया लोकेशन। बताती कि मैंने एक सीक्रेट टेक्निक यूज किया, मैंने इससे ये लोकेशन निकाल लिया। के बाद ये लोग बोलते हैं हमारा काम पूरा हो गया, जल्दी से यहाँ से निकलते हैं। दौरान मू चेनफेंग और ये जो लड़की आई रहती है याओ जिन अपने दिल में कहते हैं एल्डर ये यानी ये मो काफी ज्यादा काइंड है, इस औरत को मतलब ये छोड़ दिए, मारे नहीं। मैं ये काफी ज्यादा हैरान थी। मैं ये इस दौरान अपने से कुछ दूरी पर अपनी बेटी को देख रही थी। मेडिसिनल पिल खाती है और फाइनली अपना स्ट्रेंथ गेन करती है और अपनी बेटी से पूछती है क्या तुम ठीक हो। अपनी बेटी को चेक करती है, अब ये इसको अच्छा फील होती है, फिर ये इसको उतार देती है। ये अपनी बेटी के साथ अपने ट्राइब के बेस कैंप की तरफ मूव कर रही थी और मन में सोच रही थी इतने पावरफुल लोग हमारे मेडुसा क्लैन में क्यों इन्वेट कर रहे हैं। जिस लड़की ने इस पर अभी अटैक किया था उसका सोल पावर काफी ज्यादा टेरिफाइंग था। टेम्पल का लोकेशन इनको चाहिए था, तो ये करना क्या चाहते हैं। तीनों येमो वगैरह मूव कर रहे थे पर ये सभी को चौकन्ना रहने के लिए कहते हैं क्योंकि ये फील कर सकते थे कि दो टेरिफाइंग ऑरा इनकी तरफ काफी तेजी से बढ़ रहे हैं। जो लड़की थी उसका नाम याओक जिन था। यह ड्रैगन लविंग लीजन में नाइन्थ रैंक पर थी। इसका जो स्ट्रेंथ था एट स्टार डाउडी के इनिशियल लेवल में था और इसका जो सोल पावर था और ये मतलब Alchemist थी, ये डाउडी सेकंड ग्रेड की Alchemist रहती है। इनके सामने मतलब दो स्नेक ट्राइब के पावरफुल लोग आ गए थे। इस दौरान ये मो भी अपने फ्रॉक को उतार देता है और ये काफी हैंडसम दिख रहा होता है। तब मुझे लगा नहीं था कि the white and black emperors यहाँ पर आ जाएंगे। मतलब ये दोनों स्नेक ट्राइब के रहते हैं पर इन्हें लोग ब्लैक एंड व्हाइट एम्परर कहते थे। ये बेसिकली एक किलर मशीन के समान थे। जो वुमेन आई रहती है ये तुरंत ही येमो पर अटैक कर देती है। येमो इसके ऑरा को फील करता है और कहता है अच्छा तो सौ साल पहले जब तुम दोनों ने मुझसे फाइट किया था तो तुम दोनों उस समय एट स्टार डाउडी पर थे, पर लगता है अब तुम दोनों नाइन स्टार डाउडी पर पहुंच चुके हो। वो अच्छे से आकलन करता है और ये फील करता है बेसिकली ये लोग एट स्टार डाउडी के पीक पर रहते हैं। इनसे कहता है हालांकि तुम दोनों एट स्टार डाउडी के पीक पर हो पर मैं तुम्हें ऐसे बख्शूंगा नहीं। वो काफी ज्यादा और एरोगेंट होता है इस समय। तो मैन और वुमेन रहते स्नेक ट्राइब के, ये बचपन से ही साथ में प्रैक्टिस किए रहते, इसलिए ये आराम से मिलकर के एक नाइन स्टार डाउडी के बंदे को भी पछाड़ सकते थे। ये लोग बात ही कर रहे थे तब यहाँ पर किंग जुआनलिंग आ जाते हैं। ब्लैक और व्हाइट एम्परर इन्हें जैसे देखते हैं जुआन किंग जुआनलिंग का फेस एकदम अगली हो जाता है। ये येमो से कहते हैं यहाँ से निकलो। ब्लैक और व्हाइट एम्परर इस समय बहुत ही ज्यादा किंग जुआनलिंग को देखकर फ्यूरियस थे, बोलते तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। इनके सामने अब तो येमो जो कि नाइन स्टार डाउडी पर रहता है और ये किंग जुआनलिंग ये भी नाइन स्टार डाउडी पर रहते हैं। ये समझ जाते हैं अब ये बैटल काफी मुश्किल होने वाला है। बेसिकली किंग जुआनलिंग अपने कैंप में बैठे होते हैं पर ये अपने पावरफुल ऑरा के कारण यहाँ पर दिख रहे थे। अब ये बोलते हैं मुझे लोकेशन पता चल चुका है तो चलते हैं हम लोकेशन मतलब टेम्पल की तरफ। मतलब ये लोग येमो वगैरह वहां से चले आते हैं और ये ब्लैक एंड व्हाइट एम्परर रहते हैं, ये जानते थे वो फाइट करके मतलब नहीं है। अब लेकिन इस दौरान किंग जुआनलिंग कहते हैं हमें सावधान रहना पड़ेगा क्योंकि अगर एक चार्मिंग स्नेक ट्राइब को हमने डिस्टर्ब किया तो आठों जो बाकी स्नेक ट्राइब है वो भी चौकन्ने हो गए होंगे। ब्लैक एंड व्हाइट एम्परर भी डिस्कस करने लगते हैं, मैं पहले मैं ये से बात करना पड़ेगा, उसके बाद हम बाकी जो आठ ट्राइब्स हैं उनको भी बता देंगे इस मैटर के बारे में। इधर सीन शिफ्ट होता है, यहाँ पर स्टॉल ओनर को दिखाया जाता है। लोग बेसिकली जो चार्मिंग स्नेक ट्राइब था उससे पांच किलोमीटर की दूरी पर होंगे। जो पानी था जहां पर ये लोग थे, मतलब वहां पर जियान पिल रिफाइन कर रहा था उस टाइम। किंग के सामने वो जो चार्मिंग स्नेक ट्राइब का जो वॉल वगैरह थे, सिटी ह्यूज वॉल्स, वो दिख रहे थे। ये बोलती है क्या हमें उसको क्रॉस करना है। इस दौरान जो जुआन शान रहता है टांग टांग से कहता है यहाँ तक हमें लाने के लिए शुक्रिया, अब यहाँ से हम अपना रास्ता लेंगे। टांग टांग इस दौरान इन्हें करना भी करती है, अब क्योंकि हम लोग मेडुसा फैमिली के आसपास हैं आपको कई पावरफुल वॉरियर्स मिल सकते हैं। अब जैसे ये थर्ड प्रिंस और ओल्ड मैन लीव करते हैं, टांग टांग तुरंत ही ब्लड मशीनरी ग्रुप की हेड थी जियान से पूछती है कि तुम ये ब्लैक रोब क्यों पहनते रहते हो, ऐसा लगता है तुम जुआनलिंग रॉयल फैमिली के साथ तुम्हारा जो टर्म्स है अच्छा नहीं है। जियान भी हमेशा हिला देता है। इस दौरान टांग टांग जियान को सावधान करती है, कहती तुम जितना सोच रहे हो जुआनलिंग रॉयल फैमिली उससे भी ज्यादा खतरनाक है। जियान कहता है ठीक है उसे हम बाद में देख लेंगे, फिलहाल हम आगे पर फोकस करते हैं। जियान अपने सोल परसेप्शन के हिसाब से टांग टांग को बताता है कि चार्मिंग स्नेक ट्राइब में कम से कम तीन पावरफुल ऑराज हैं, हम इसे डायरेक्टली क्रॉस करना चाहेंगे तो ये एक बेवकूफी होगी। टांग टांग कहती पर ये आखिरी रास्ता और यही एक रास्ता है। इस दौरान इसका एक्सप्रेशन भी थोड़ा पेनफुल होता है। भी बताने लगती है कि यहाँ का जो चार्मिंग स्नेक ट्राइब का जो लीडर है उसका स्ट्रेंथ एट स्टार डाउडी के पीक पर है और इसकी जो वाइफ है जो डेप्यूटी लीडर भी है वो एट स्टार डाउडी के इनिशियल लेवल पर है। और इसके अलावा भी कई सारे और भी पावरफुल लोग हैं। स्कार मैन रहता है, यानी वो यू ये जियान को बताता है कि उन लोगों के पास एक चार्मिंग टेक्निक भी है तो हमें उससे ज़्यादा सावधान रहना पड़ेगा। और ये वो पेट्रीफाइड प्यूपिल ऑफ मेड्यूसा के बारे में भी थोड़ा बहुत बताता है। इसलिए भी थोड़ा हैरान होता है अपने मतलब इसके सामने जो पावरफुल वॉरियर्स थे इनकी बात सुनकर। टांग टांग कहती है जो चार्मिंग स्नेक ट्राइब है इनका जो पावर रहता है रात में थोड़ा कम हो जाता है और साथ में इनकी जो देखने की भी क्षमता रहती है वो ब्लॉक्ड हो जाती है। उस समय हम शायद ब्रेक थ्रू कर सकते हैं यहाँ से। जियान भी ये बात सुनकर हाँ में सर हिला देता है। इसके बगल में मतलब लिटिल और यिंग होते हैं। यिंग इस समय फियर्सली मतलब जियान की आंखों में देख रही थी, जिससे जियान भी बोल रहा था ये क्या कर रही है लड़की। टांग टांग इस दौरान कहती है जियान जब तुम ब्रेक थ्रू करोगे यहाँ पर वो तुम्हें प्रोटेक्ट करेगा किसी भी हाल में। ये लोग मतलब थोड़ी दूर पर रात मतलब आने का वेट करने लगते हैं। इस समय लिटिल ये देखता है कि यिंग की भौहें चढ़ी हुई हैं, तो ये इससे पूछता है क्या मैटर है। यिंग कहती है, इसका थोड़ा एक्सप्रेशन डल रहता है कि इधर बीच मेरे आंख पिच कर रहे हैं, मतलब भौहें उड़ रही हैं, शायद कुछ गड़बड़ होने वाला है। लिटिल स्माइल करता है और कहता है टेंशन मत लो, यहाँ पर मेरे बड़े भैया भी हैं। यिंग कहती है इससे लिटिल से तुम तो एक फायर एल्फ हो, काफी खतरनाक चीज माने जा सकते हो हेवन और अर्थ में, तो तुम इसे मतलब जियान को क्यों फॉलो करते हो। लिटिल स्माइल करता है और शांति से जवाब देता है क्योंकि वो मेरे बड़े भाई हैं, और बड़े भाई नहीं वो मेरे लाइफ टाइम के लिए बड़े भाई हैं। ये पुरानी चीजें जैसे मतलब ये जियान को पहली बार मिला था, फिर जियान ने फाइट वगैरह किया था, हुंटी आंडी वगैरह को हराया था और कैसे यहाँ पर ही आया था, अपने दिमाग में मतलब फायर एल्फ के लिटिल के चलने लगता है। फिर टांग टांग एक चीज और नोटिस करती है, फिलहाल क्योंकि दोपहर रहता है और ये डेजर्ट रहता है तो यहाँ टेम्परेचर भी काफी हाई रहता है। एक चीज नोटिस करती है कि यिंगिंग हो या लिटिल ई हो या जियान, तीनों का जो एट्रीब्यूट है वो फायर ही है। मतलब एक बिल्डिंग दिखाया जाता है क्योंकि इस डेजर्ट के अंदर शायद छिपा होता है। बिल्डिंग में मतलब एक ह्यूज प्रेशर चारों तरफ फैला होता है और स्पेस भी यहाँ काफी बड़ा रहता है। दस क्रिस्टल लाइक सीट बने होते हैं, उनके बीच में एक पर्पल थ्रोन होता है पर मतलब कई लोग फिलहाल बैठे होते हैं। यहाँ पर वही वो जो ब्लैक एंड व्हाइट स्नेक होते हैं एम्परर, वो यहाँ पर मौजूद रहते हैं। इनसे एक बर्ली मैन पूछता है कुछ बड़ा हुआ इस बार। ये सामने में एक वुमेन बैठी रहती है जो हरे कपड़े के पहनी रहती है और ये काफी ज्यादा मतलब पावरफुल दिख रही होती है। वुमेन थी बेसिकली मेड्यूसा स्नेक गार्ड की कमांडर थी, टाउडी नाइन स्टार के फोर पीक चेंज पर होती है। मेड्यूसा स्नेक गार्ड जो होते हैं बेसिकली ये जो नौ मेजर ट्राइब्स है मेड्यूसा क्लैन के, उनके गार्जियन टाइप होते हैं और यही मैनेज करते हैं जो छोटे मोटे मैटर होते हैं मेड्यूसा क्लैन में। बात की जाए काइलिन के हिसाब से, क्योंकि ये nine coloured heaven swallowing python थी, ये आराम से ये नौ मेजर ट्राइब की क्वीन बन सकती थी। ये क्योंकि बाहरी दुनिया से आई थी इसलिए जो मेड्यूसा क्लैन वाले थे इसको थोड़ा रजिस्ट कर रहे थे, पर फिलहाल ये तो अब टेम्पल में चली गई थी। यहाँ पर एक स्नेक गार्ड और रहता है, इसका नाम नू डोंग होता है। ये बेसिकली काइलिन को अपोज करता था कि ये क्वीन ना बन पाए। भी इन दोनों से पूछता क्या कुछ अर्जेंट मैटर है। बंदा भी मतलब नाइन स्टार डाउडी पर ही होता है। काइलिन नहीं आई होती यहाँ पर तो यही बंदा नू डोंग शायद वो मेजर ट्राइब का किंग बन सकता था। काइलिन के आने से इसका प्लान बेकार हो गया था। यहाँ का जो सबसे मेन बंदा रहता है उसका नाम रहता है एंग्री विंटर। अब वो आ रहा होता है तो सभी लोग शांत हो जाते हैं। वो जो सीट थी वहां पर लोग बैठे हुए थे। तो मेन थ्रोन रहता है क्रिस्टल थ्रोन, वहां पर तीन लोग अचानक से प्रकट होते हैं। तुरंत ही बोलते हैं ब्लू और व्हाइट स्नेक तुमने वुमेन्स के साथ कम्युनिकेट किया। नू डोंग भी तुरंत ही इन्हें बोलने लगता है। अभी व्हाइट और ब्लैक स्नेक इसे शांत रहने के लिए कहते हैं। फिलहाल ये जो तीन और प्रकट हुई थी थ्रोन के पास में, उनमें दो लड़कियाँ रहती हैं और एक लड़का आदमी रहता है। बेसिकली इन दोनों वुमेन को प्रोटेक्ट कर रहा था। में से जो एक लेडी रहती है उसका जो ऑरा रहता है ग्रीन कलर का रहता है, दूसरी वाली अनकॉन्शियस थी मतलब बेहोश। नूडोंग पता नहीं क्या सोच रहा था, ये तुरंत ही तीनों लोग प्रकट हुए थे, इन पर अटैक करने लगता है। यहाँ पर जो तीन लोग अपीयर हुए रहते हैं उनमें से एक ग्रीन फ्रूट रहती है, उसके साथ जो बेहोश रहती है वो वही थ्री डेमन पिल वाली फर्नेस वाली लड़की रहती है और इनके पीछे मुफेंग रहता है। इसीलिए जो नूडोंग था काफी गुस्सा हो रहा था कि तुम ह्यूमन वर्ल्ड से कम्युनिकेट कर रही हो। जो ब्लैक और व्हाइट स्नेक रहते हैं इनको मतलब बचा लेते हैं इस नूडोंग से। उसके बाद ये जो ब्लू एंड व्हाइट स्नेक रहते हैं इनकी बॉडी में से एक पर्पल स्नेक निकलता है और ये जो लड़की अनकॉन्शियस रहती है उसको काट लेता है। इसी इसे काटता है ये चीखने लगती है। जैसे ये लड़की जागती है और अपनी आंखें खोलती है और जो नौ लीडर बैठे हुए थे नौ मेजर ट्राइब्स के, वो आश्चर्यचकित हो जाते हैं और एक ही सांस में कहते हैं थ्री पीपल ऑफ फर्नेस है। गाइस मैं आपको एक और बात बता दूं, यहाँ पर ये जो ब्लैक और व्हाइट स्नेक है ये दूसरे लोग हैं। चार्मिंग ट्राइब था उनके वो जो ब्लैक और व्हाइट एम्परर हैं। फिलहाल मतलब ये जो चार्मिंग ट्राइब रहता है उसका भी लीडर यहाँ पर आया रहता है, पर मूव एंड ग्रीन फ्लूट उस लड़की को लेकर आए रहते हैं। लड़की जैसे ही जागती इसकी जो आइज थी पर्पल आइज दिख रही थी। ये लड़की भी फील करती है। कुछ समय पहले तो ऑक्शन हाउस में थी, इस दौरान इसका ध्यान मूफेंग और ग्रीन फ्लूट पर जाता है। ये समझ जाती है इन्हीं लोगों ने इसे बचाया रहता है। इसके बाद ये ब्लू और व्हाइट स्नेक की तरफ देखने लगती है। भी समझ गई थी इसके सामने जो व्हाइट स्नेक है ये इसे आराम से एक ही बार में मार सकती है। ब्लू और व्हाइट स्नेक इससे पूछती है लिटिल सिस्टर तुम्हारा नाम क्या है? ये अपना नाम बताती है कांपते हुए, मेरा नाम किंग यान है। ब्लू और व्हाइट स्नेक स्माइल करते हैं और कहते हैं अच्छा नाम है। तो मुफेंग को कुछ तो महसूस होता है। ग्रीन फ्लूट से कहता है तुम जाओ यहाँ से, मैं इन्हें रोकूंगा, पता नहीं क्यों। जो बंदा रहता है यहाँ पर जो दस पर्पल सीट्स बनी थी उसमें से नू डोंग जो रहता है बोलता है लड़की तो सच में थ्री पीपल फर्नेस वाली है। इस समय इसका जो इच्छा था बेसिकली इस लड़की को खाने का था, इससे इसका पावर काफी ज्यादा बढ़ सकता था। इसी का नहीं, जो और भी जो आठों लीडर रहते हैं उनका भी ध्यान इसी पर रहता है। किंग यान भी इस चीज को समझ जाती है। जो नौ लोग रहते हैं, नौ ट्राइब के लोग, इनमें से एक बाल्ड मैन बोलता है, ओल्ड मैन था, इसका ऑरा जो था काफी ज्यादा टेरिफाइंग था। एट स्टार डाउडी के लेट स्टेज में था। ये बंदा पावर स्नेक क्लैन का लीडर था, भी नौ मेजर ट्राइब्स में ही था। कहता अगर ये लड़की को यूज किया जाए सही से तो हमारे मतलब मेड्यूसा क्लैन में एक पावरफुल बंदा जन्म ले सकता है, सुपर पावर। सोच रहा होता है वो जो लड़की आई थी नाइन हेवन कलर पाइथन वाली, उसको तो ये ब्लैक एंड व्हाइट वुमेन ने टेम्पल में भेज दिया है, वहां से आना भी थोड़ा मुश्किल रहता है नॉर्मली। तो ये लोग वहां तो जा भी नहीं सकते थे। ये उम्मीद करता है कि उसका किस्मत अच्छा हो, वो फाइनली काफी पावरफुल बन के बाहर निकले। तो ये जो ब्लैक एंड व्हाइट स्नेक रहती है तुरंत ही किंग युवान के पास जाती है और उसे सपोर्ट करने लगती है। ये सभी लोगों से यानी नौ लीडर के ये कहती है हमारा रिसेंटली जो मेड्यूसा क्लैन है काफी ज्यादा अनएक्सपेक्टेड फील कर रहा है। पहले तो वो लड़की आ गई नाइन कलर स्वॉलोइंग पाइथन और अब ये लड़की, इससे हमारा क्लैन काफी स्ट्रांग हो सकता है, तो हमें साथ मिलकर रहना पड़ेगा। इस दौरान ये जो ब्लैक एंड व्हाइट स्नेक रहती है किंग युवान के हाथ को थोड़ा ऊपर उठाने लगती है। नू डोंग इस चीज को देखता है, ये समझ जाती है तो कुछ तो करने वाली है। ब्लू एंड व्हाइट स्नेक कहती है मैं आज से अनाउंस करती हूँ कि ये जो किंग युवान लड़की है ये हमारे मेड्यूसा क्लैन की सेंट रहेगी और ग्रीन फ्रूट तो वैसे भी हमारे मेड्यूसा क्लैन की है और साथ में जो मुफेंग है स्नेक ट्राइब का फ्रेंड है। सेंट ये सुनते ही ग्रीन कपड़े वाली लड़की रहती है, उसका नाम ग्रीन डेबी ही रहता है, उसके भी होंठ मानो मुड़ने लगते हैं। अब बात की जाए मेड्यूसा क्लैन में सेंट का जो स्टेटस होता है बेसिकली एक तरह से इंपीरियल प्रिंसेस माना जा सकता है। इसका मतलब ये मेड्यूसा क्लैन मतलब क्लैन को अपने हिसाब से भी चला सकती है। इसको देख करके जो नू डोंग रहता है, जो बेसिकली मेड्यूसा स्नेक गार्ड का कैप्टन रहता है, कहता है ब्लू एंड व्हाइट स्नेक ये तुम जो कर रही हो बिल्कुल ही गलत है। अभी ये ब्लैक एंड व्हाइट स्नेक कहती है नू डोंग तुम मुझे मत बताओ, तुमने वैसे भी जो पिछले सालों में जो स्नेक ट्राइब में किया है मुझे पता है। कहती है मुझे मालूम है तुम शायद इस लड़की को अपने लिए यूज करना चाहते हो, पर मैं तुम्हें इसकी इजाजत नहीं दे सकती। कहती है अगर ये लड़की आराम से अगर डाउजियन लेवल पर फ्यूचर में पहुंच गई तो ये कई सारे सीक्रेट टेक्निक से हमारे क्लैन के लोगों का पावर भी बढ़ा सकती है, हमारा जो ब्लड पावर है उसे भी इवॉल्व करा सकती है। फिलहाल हम लोग भी ब्रेक थ्रू नहीं कर पा रहे हैं डाउजियन में, पर जब ये लड़की पावरफुल हो जाएगी तो हम भी इसके थ्रू आराम से डाउजियन लेवल में जा सकते हैं। इसके बाद वो जो थ्री कलर्ड स्वॉलोइंग पाइथन वाली लड़की जो जियान वगैरह को दिखी रहती है तो उसके बारे में भी बात करती कि वो भी अब मतलब इवॉल्व कर सकती है इसके थ्रू। इसके बाद ये गुस्से में इस दौरान अपना ऑरा रिलीज करती है। ये बेसिकली नाइन स्टार डाउडी के फिफ्थ चेंज पर होती है। ये देख करके नू डोंग की आंखें ही मानो सिकुड़ गई हों। ये बात सुन के बाकी जो भी लीडर्स रहते हैं नो ट्राइब्स के एग्री कर जाते हैं सिवाय इस नू डोंग के। कहती है अब मैं इसको भी उस टेम्पल में ले जाऊंगी और देखूंगी वो जो नाइन कलर स्वॉलोइंग पाइथन है उसने इनहेरिटेंस चालू किया कि नहीं। ब्लू एंड व्हाइट स्नेक काफी ज्यादा इस समय एक्साइटेड रहती हैं। ये नौ मेजर ट्राइब को सावधान रहने के लिए कहती है क्योंकि इनको भी थोड़ा बहुत अंदाजा हो गया था कि मतलब ये किंग जुआनलिंग वगैरह शायद कुछ तो कर रहे हैं। मू फेंग और ये जो ग्रीन फ्लूट भी रहती है इस दौरान ये ब्लू और व्हाइट स्नेक को फॉलो कर रही होती है। डोंग अभी अभी मन में बहुत ज्यादा गुस्सा कर रहा था। ये बोलता है पहले तो वो लड़की आ गई काइलिन, अब ये आ गई फर्नेस वाली, ऐसे तो मैं मेडुसा फैमिली को कभी रूल ही नहीं कर पाऊंगा। इन नू डोंग से स्नेक मैन कहता है कि हमारे आर्मिंग स्नेक ट्राइब पर ह्यूमंस ने अटैक कर दिया था, जिसमें से दो तो नाइन स्टार डाउडी पर थे और दो एट स्टार डाउडी पर थे। डोंग इसे पूछता तुमने किसी को ये बताया तो नहीं है? ये कहता नहीं, बस आपको बताया और हमारे क्लैन वालों को पता है। ये सुनकर नू डोंग हंसता और कहता है फिर तुम मरने के लिए तैयार हो जाओ। तुरंत ही इसे मतलब मार देता है। ये खुश हो रहा था, लगता है भगवान मेरी मदद कर रहे हैं कि दो नाइन स्टार डाउडी और दो एट स्टार डाउडी के बंदे मेडुसा क्लैन पर जो अटैक कर रहे थे। इस दौरान किसी से तो कहता है कि मेरा जो ऑर्डर है बेसिकली सोल पैलेस में फैला दो। यहाँ से ये फिर गायब हो जाता है और स्माइल करते हुए। उसके दिमाग में कुछ तो प्लान फिलहाल चल रहा था। यार लगभग अंधेरा हो गया रहता है। यार मतलब सबको कहता है कि हमारे निकलने का समय हो गया है। थोड़ा आगे आते इस दौरान इनको रास्ते में मतलब स्नेक गार्ड्स वगैरह वॉल पर पेट्रोलिंग करते हुए दिखाई देते हैं। इस दौरान ये जो गार्ड रहते हैं थोड़े बहुत ड्रिंक भी कर रहे थे। इस दौरान इसमें से एक गार्ड बोलता है आज ही मैंने एक ह्यूमन को टेस्ट किया, मुझे काफी मजा आया। बेसिकली एक लेडीज की बात कर रहा था। इनमें से एक गार्ड बोलता है आजकल मुझे काफी गड़बड़ लगता है, शायद ह्यूमंस वगैरह ज्यादा हमारे मतलब क्लैन की तरफ बढ़ रहे हैं। जियान फिलहाल अपने सोल पावर से इन सातों लोगों को इन्वेलप कर लिया रहता है। उयू भी जियान के सोल पावर को फील करके हैरान था। ये लोग बिल्कुल भी मतलब सामने वालों को दिखाई नहीं दे रहे थे, ऐसा लग रहा था ये लाइट बॉडी बन गए हैं। कम से कम अगर कोई बंदा जियान से जब तक पावरफुल नहीं होगा वो जियान और इन छह लोगों यानी सात लोगों को डिस्कवर नहीं कर सकता है। ये सातों लोग एक साथ उड़ रहे होते हैं। यिंग यिंग भी हैरान थी क्योंकि ये जो पेट्रोलिंग गार्ड्स थे ये इनके ऊपर से लोग जा रहे थे पर ये भी नहीं देख पा रहे थे इन्हें। यानी इस दौरान कुछ तो अनईजी फील करता है, यहाँ से गुजर रहा था पर ये इस चीज को इग्नोर कर देता है। तो मैं तो जियान वगैरह भी मतलब इस सिटी वॉल के अंदर प्रवेश कर गए रहते हैं। आगे बढ़ने के लिए जियान फिलहाल और भी ज्यादा सोल पावर रिलीज करके इन लोगों को इन्वेलप कर देता है। सभी लोग अपने जो सांसें रहते हैं उनको बहुत अंदर तक छुपा लेते हैं। जियान जैसे अपना एक कदम इस सिटी वॉल के अंदर बढ़ाता है, यहाँ पर एक आवाज आती है, कौन है? यहाँ पर एक स्नेक वोमेन थी, कहती है शायद ये मेरा भ्रम था, यहाँ से निकल जाती है। इसके बाद जियान वगैरह भी धीरे धीरे एक एक कदम फूंक फूंक के बढ़ा रहे होते हैं। दौरान जो स्टॉल ओनर होता है जियान को थैंक यू बोल रहा होता है, क्योंकि इसी ने अपनी सांस को ज़्यादा फैला दी थी, पर जियान ने अपने सोल पावर से इसकी सांस को दबा दिया था। क्योंकि ये लोग अंदर प्रवेश कर चुके थे तो इन्हें मालूम था अब किसी भी वक्त मतलब ये फाइट कर भी सकते थे। यहाँ पर कई पावरफुल ऑराज थी। भी लोग सरप्राइज रहते हैं चार्मिंग सिटी को देख करके कि ये आराम से जुआनलिंग सिटी के कंपैरिजन का था। बस ये एक ट्राइब था फिलहाल। टांग इस दौरान फील करती है अपने जो गोल है उसके काफी करीब पहुंच रही है। इस दौरान सबको बोलता है कि हालांकि मेरा सोल पावर काफी स्ट्रांग है, पर अगर मैं कि मैं फाइव स्टार डाउडी पर ही हूँ तो अगर कोई बंदा डाउडी सेवन स्टार या उसके ऊपर का आता है तो वो मुझे डिटेक्ट कर सकता है, तो सभी सावधान रहना। वुयू वगैरह इसको जियान को बोलते हैं हम देख लेंगे। लिटरली इस दौरान जियान के पास आता और कहता है बिग ब्रदर मैं ऐसा क्यों फील कर रहा हूँ, मानो मेरी बॉडी में कुछ तो मूव करने वाला है। यिंग भी सेम चीज बोलती है। जियान भी कहता है मैं भी यही फील कर रहा था, मुझे लगा नहीं था कि तुम लोग भी। तो अब एनालाइज करने लगते हैं। जियान बोलता है शायद ये जो एरिया है डेप्थ है इस डिजर्ट का, यानी लोनली डिजर्ट ऑफ डेथ का कोर एरिया है। यहाँ पर कई सारे ट्रेजर्स भी बोले जाते हैं। जियान जानता था कि यिंग बॉडी में एक होली फ्लेम है, पर जियान इससे पूछा नहीं था आज तक। ये लड़की थोड़ी शाय थी। यिंग इस दौरान अपने मुंह में मतलब ऐसे मन में बोलती है कि जो फ्लक्चुएशन है मुझे फ्लेम के जैसा ही फील होता है, क्या ये होली फ्लेम हो सकता है। इधर एल्डर झूला इस दौरान इस डेजर्ट में अलग ही मजे ले रहे होते हैं, किंग जुआनलिंग वगैरह को नोटिस कर रहे थे, फिर वहां से एक बार गायब हो जाते हैं। जैसे ये एल्डर झूलाओ यहाँ से डिसअपियर होते वो तीन बंदे जो सोलोमन क्लैन वाले थे, तो ये ओल्ड गोस्ट बार बार क्यों गायब हो जाता है। इनमें से एक बंदा बोलता है दूसरे के दूसरे से कि सॉन्गली मुझे लगता है उस एल्डर झूलाओ ने हमें पहले ही डिस्कवर कर लिया है। तीनों में से एक का नाम ली कुआन भी रहता है, इनके साथ एक यांगवे भी रहता है। इस दौरान ये हंस भी रहे होते हैं कि शायद इस एल्डर झूलाओ को नहीं पता कि यहाँ पर किंग जुआनलिंग भी आए हुए हैं। जियान आगे बढ़ रहा होता है तभी इसकी जो यान रिंग रहती है इसमें से एक हॉट मतलब फ्लक्चुएशन बाहर आ रहा है। जियान अपने सोल पावर से इसको ट्रेस करने की कोशिश करता है, ये फील करता है जहां पर गोल्डन ड्रैगन किंग है वहां से धीरे धीरे अब एक ब्राइट गोल्डन कलर लाइट धीरे धीरे अब निकल रही है। इस दौरान एक चीज और ये नोटिस करता है, काइलिन वाला जेड रिंग था वो चमक रहा होता है। जियान शॉक्ड हो जाता है, मेडुसा क्लैन क्या ये मतलब हो सकता है कि काइलिन यहीं पर है। ये अपने मन में कहता है काइलिन मैं तुम्हें डेफिनेटली फाइंड कर लूंगा। जियान के अंदर एक अलग ही गुस्सा आता है, अगर काइलिन को कुछ भी हुआ तो मैं इसको तबाह कर दूंगा इस पूरे एरिया को ही। यिंग तुरंत इस चीज को नोटिस करती है, जियान से पूछती क्या हुआ। हालांकि जियान काम डाउन तो हो गया रहता, फिर भी ये इमोशनली थोड़ा अनस्टेबल होता है, कि स्पीड भी जो रहती है बढ़ने की थोड़ी बढ़ गई रहती है। टांग टांग इस दौरान सबको कहती है वैसे भी हम थोड़ी ही देर में इस चार्मिंग स्नेक ट्राइब से शायद बाहर निकल जाएंगे। यहाँ पर इसी डेजर्ट में डेथ वाले एरिया में एक बलुआ स्थान दिखाया जाता है, बालू वाला। यहाँ पर ऐसा लग रहा था मानो ये जो सैंड है ये भी जिंदा हो, पर उड़ रहा एक ईगल रहता है और वहां पर इसे मतलब इस सैंड में एक रैबिट दिखता है। रैबिट को अपना भोजन मान करके ईगल जैसे इसकी तरफ अप्रोच करता है रैबिट गायब हो जाता है। जो येलो सैंड्स रहते हैं तभी तुरंत ही एक अलग ही फॉर्मेशन बना करके इस ईगल पर अटैक करने लगते हैं और देखा जाता है कि मतलब ये जो सैंड रहता है डायरेक्टली इस जायंट ईगल को निगल ही जाता है, इसका नामो निशान तक मिट जाता है। इसी सैंड के नीचे मतलब दस हजार फीट कम से कम एक ह्यूज अंडरग्राउंड पैलेस देखा जा सकता था और इस अंडरग्राउंड पैलेस में एक शैडो दिखता है। ये कोई और नहीं बल्कि मेरी प्यारी काइलिन होती है। तो ये लोग मतलब जियान के साथ डाउडी कॉन्टिनेंट में आए रहते हैं तो सबका जब एक अलग अलग पासेस क्रिएट हो जाता है तो काइलिन डायरेक्टली मेडुसा क्लैन में पहुंच जाती है। जूनियर वगैरह के बारे में काइलिन को भी कुछ आइडिया नहीं था। जैसे काइलिन मतलब इस मेडुसा टेरिटरी में आती है इसका स्ट्रेंथ अचानक से बढ़ जाता है और ये फाइव स्टार डाउडी पर पहुंच गई रहती है। काइलिन को समझ में भी नहीं आता ऐसा क्यों हुआ, शायद ये इसके Nine coloured heaven swallowing python body के कारण हुआ था। आते ही यहाँ पर इसे सबसे पहले वो ब्लू एंड व्हाइट स्नेक मिली थी, जो एक नाइन स्टार डाउडी की वॉरियर थी। दोनों का फाइट भी होता है। इस दौरान काइलिन इसको सप्रेस कर देती है अपने नाइन कलर्ड ब्लड के कारण। ये जो ब्लू एंड व्हाइट स्नेक रहती है, ये भी इसको डिस्कवर कर लेती है कि ये nine coloured heaven swallowing python है। बाद ये मतलब इसे इस टेंपल में लेकर आती है। इस टेंपल में केवल वही एंटर कर सकता था जिसके पास मेड्यूसा ब्लड लाइन हो, यानी purest of the blood line. नहीं तो मतलब यहाँ पर नाइन स्टार डाउडी के वॉरियर भी इस टेंपल में एंटर नहीं कर सकते थे, जैसे कि वो ब्लू एंड व्हाइट स्नेक हो गई या वो नू डोंग हो गया। अंडरग्राउंड पैलेस काफी शांत होता है। इसमें से एक हेवनली ब्रेथ को एंशिएंट मतलब टाइम से ही सुना जा सकता है। ब्लू एंड व्हाइट स्नेक ने इसको ये बताया रहता है कि यहाँ पर मतलब इस टेंपल में मेड्यूसा ब्लड हो सकता है। फिलहाल इसके सामने एक स्टैचू दिख रहा होता है। कालिन पहली बार इस टेंपल में एंटर की थी तो यहाँ पर कई सारे स्नेक्स और स्कॉर्पियंस इसने देखे थे। सामने जो एक स्कल्पचर बना हुआ था इसे देखकर ये थोड़ा सरप्राइज थी, क्या यही इसकी एंसेस्टर है इसके मेड्यूसा फैमिली की। इस स्टोन स्टैचू का जो साइज रहता है वो दस मीटर रहता है। इसमें मतलब दस कलर देखे जा सकते थे। स्टोन स्टैचू की जो आंखें थी वो ग्रे प्यूपिल्स थी। इनको अब लग रहा था शायद इसी स्टोन में स्टैचू में ही मेड्यूसा फैमिली का सीक्रेट छिपा हुआ है। तुरंत ही अपना नाइन कलर्ड रेस एक्टिवेट करती है अपनी बॉडी में। जैसे ही इसको एक्टिवेट करती है, स्टोन का जो प्यूपिल था, आंखें थी, मतलब हमेशा काम रहता था, अनएक्सपेक्टेडली उसमें से एक हॉट वेव निकलने लगती है, कालीन की तरफ बढ़ने लगती है। इसमें से मतलब एक सक्शन फोर्स निकल रही थी जो कालीन को अपनी तरफ खींच रहा था। कालीन अपने पावर से इसको रजिस्ट करने की कोशिश करती है। जो पावर इसमें से निकल रही थी कालीन की पावर जैसा ही था। कालीन को फिर भी इससे डर लग रहा था। इसका मतलब तो एक ही था कि जो सामने वाला जो हेवन स्क्वालिंग स्वॉलिंग पाइथन था उसका जो कलर था टेन कलर था, जो एंशिएंट टाइम में ही एग्जिस्ट करता था। तुरंत ही मतलब इस स्टैचू में समा जाती है और एक दूसरे प्लेस में प्रकट हो जाती है। इसके सामने हमें एक लेडी दिखती है। वुमेन में से जो फ्लक्चुएशन फील कर रही थी ये, इसको देखकर हैरान रह जाती है। और ये जो वुमेन थी इसके सामने सेम उसी स्टैचू की तरह दिख रही थी। वुमेन हैरान थी काइलिन को देखकर, कहती अच्छा एक छोटी लड़की, तुम्हारे पास नाइन कलर्ड स्वॉलोइंग पाइथन है। काइलिन एक चीज तो फील कर रही थी, ये धीरे धीरे सप्रेस हो रही थी इस पावर के कारण। इस प्रकार का जो सप्रेशन है बेसिकली ब्लड लाइन से ही आता है। इनसे पूछती कौन हो तुम? मिस्टीरियस वुमेन स्माइल करती है और कहती है लड़की सच में बहुत ज्यादा एरोगेंट है। कालीन जब इसको ध्यान से देखती है तो इसके सामने एक ten coloured sky swallowing python होता है। ये अचानक से कहती है तो क्या इस दुनिया में मतलब सच में एक ten coloured heaven swallowing python exist करता है? और ये वुमेन भी काफी हैप्पी थी। यहाँ पर कई हजार वर्षों बाद शायद एक लड़की आई है जो मेड्यूसा ब्लड लाइन की है। इसके बाद ये वुमेन अचानक से यहाँ से गायब हो जाती है। इसके सामने एक स्पेस होता है काइलिन के सामने, पर इस स्पेस को ये ब्रेक भी नहीं कर सकती थी। इसको ब्रेक करने के लिए कम से कम नाइन स्टार डाउडी का स्ट्रेंथ चाहिए था। एक आवाज ऐसी आती है इसके कानों में कि मैं यहाँ पर हूँ। काइलिन उस तरफ देखती है तो मिस्टीरियस वुमेन होती है, इसके जो बाल होते हैं सांप के समान और बिच्छू के समान होते हैं। हेयर काफी कलरफुल थे। वुमेन जो थी ये काफी यंग दिख रही थी। ये वुमेन काइलिन से बस पांच मीटर की दूरी पर रह जाती है और बोलती है काफी वियर्ड है, है ना? और ये स्माइल कर रही थी। काइलिन अब शॉक्ड रहती है। फिर इस दौरान ये इसे बोलती है सीनियर। मिस्टीरियस वुमेन तुरंत ही काइलिन को अपनी तरफ खींच लेती है। वुमेन तुरंत ही काइलिन से कहती है तुम इस कॉन्टिनेंट की शायद नहीं हो। काइलिन अपने मुंह खोलती है पर इस दौरान ये थोड़ा हेजिटेट कर रही थी। इसके बाद ये अपना मतलब पूरा कहानी बताती थी कि ये लोअर प्लेन से यानी डाउकी कॉन्टिनेंट से आई और कैसे कैसे इवॉल्व हुई है।
ये जो मिस्टीरियस वुमेन थी ये कहती नहीं बहुत बुरा नहीं है, काफी सेटिस्फाइड भी फील करती है। समय ये वुमेन जो थी पूरी तरह से स्कैन कर रही थी काइलिन को। इस वुमेन के जो बालों में दस कलर अपीयर हो गए थे, ये काइलिन को बोलती है मूव मत करो, चुपचाप खड़ी रहो, मुझे एक बार ध्यान से देखने दो। मिस्टीरियस वुमेन के बॉडी से एक फोर्स निकलता है जो काइलिन की बॉडी पर मतलब पूरी तरह से इसको कवर कर लेता है। काइलिन भी नहीं रुकती है, तुरंत ही अपने नाइन कलर स्वालोइंग पाइथन वाली एनर्जी से इस पर अटैक कर देती है। वुमेन भी बोलती है ऐसा एक्सपेक्टेड था क्योंकि तुम मेड्यूसा ब्लड लाइन की हो ना, ये चीज नेचुरली है, मेड्यूसा फैमिली वाले नेचुरली मतलब प्राउड ही होते हैं। ये जो मिस्टीरियस वुमेन रहती है तुरंत ही काइलिन की एनर्जी को डिस्ट्रॉय कर देती है। एक स्नेक में बदल जाती है जो काइलिन की तरफ घूमने लगती है। काइलिन भी हैरान थी इस छोटे स्नेक से जिसके अंदर से ten star ten coloured heaven swallowing python की एनर्जी थी, जिसमें ten coloured heaven swallowing python मतलब फाइटिंग गॉड के लेवल का सांप रहता है, मतलब ten coloured heaven swallowing python कालीन को चारों तरफ से जकड़ लिया रहता है। इस दौरान कालीन फील करती है कि इसके बॉडी की जो एनर्जी है धीरे धीरे ड्रेन हो रही है और ये ऐसे ही चलता रहा तो कालीन की पूरी एनर्जी एग्जॉस्ट हो जाएगी। इसलिए जो मिस्टीरियस वुमेन थी मतलब ये ten heaven coloured swallowing python इसकी एनर्जी को एब्जॉर्ब कर रही थी। वुमेन तुरंत ही बोलती मुझे लगा नहीं था कि तुम्हारे पास nine coloured heaven swallowing python की एनर्जी के अलावा भी कुछ एंशियंट सरपेंट्स के यानी सांपों के भी पावर छिपे हुए हैं। कालीन भी जानती थी अगर ये लेडी इसकी पूरे पावर को एब्जॉर्ब कर लेगी तो ये फिर से मतलब पुनर्जन्म ले सकती है। वैसे भी कालीन थोड़ा सा इस समय सीरियस भी हो जाती है क्योंकि तो इसकी बेटी थी डाउकी कॉन्टिनेंट में, दूसरे का पति यानी जियान, ये थोड़ा इमोशनल होने लगती है और सैड फील करने लगती है। सैड मूड के कारण जो कालीन की बॉडी रहती है उसमें म्यूटेशन आने लगता है। इस समय तो मानो हेवन और अर्थ भी अपने कलर चेंज करने लगे हों। इनके बॉडी में से एक मतलब nine colour bright light emerge होती है, मतलब कालीन फाइनली एक nine coloured heaven swallowing python में कन्वर्ट हो जाती है जिसमें से एक पावरफुल ऑरा निकल रही होती है। के बाद इस सीन को देखकर कि ये जो वुमेन थी फिलहाल अभी छोटे सांप में कन्वर्ट हो गई थी, फिर से अपने ओरिजिनल वुमेन फॉर्म में आ जाती है। वुमेन भी इस दौरान हंसती है, अच्छा तो फिर nine coloured sky swallowing python फिर से तब तुम इस फॉर्म में आ ही गई। ये तुरंत ही मतलब कालीन के फोरहेड पर यानी सांप वाले जो फन रहता है उस पर चढ़ जाती है। कालीन भी थोड़ा हैरान हो जाती है।